नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम starmaker पे बेटर क्वालिटी में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों लोगों को प्रॉब्लम होती है रिकॉर्डिंग करने में और वो बोलते हैं कि कभी म्यूज़िक उनका ज़्यादा हो जाता है, कभी वॉल्यूम ज़्यादा हो जाता है या कभी उनके इफ़ेक्ट्स अच्छे नहीं होते। तो मैं आज ये सारे डाउट्स क्लियर करूँगा और प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जो भी starmaker पे singing करते हैं। तो आप लोग अगर ये जो एडजस्टमेंट मैं बता रहा हूँ, अगर ऐसा एडजस्टमेंट आप करते हैं सेटिंग में, तो आपकी जो रिकॉर्डिंग क्वालिटी है बहुत ही बेटर होगी और आप बहुत ही अच्छी क्वालिटी में singing कर पाओगे। तो इसके लिए सबसे मेन होता है हमारा ईयरफोन, किस क्वालिटी के ईयरफोन्स हम यूज़ करते हैं। तो दोस्तों दोस्तों नॉर्मली बहुत सारे लोग कुछ चीप ईयरफोन्स रखते हैं, सोचते हैं कि मतलब थोड़े पैसे बचा लें और ये चीप ईयरफोन से singing करें। बट दोस्तों चीप ईयरफोन की जो माइक क्वालिटी है, वो वॉइस क्वालिटी है, वो उतनी बेटर नहीं होती। तो आप चीप क्वालिटी के ईयरफोन्स लें, बट कुछ ब्रांड हैं जैसे कि सैमसंग है, उसका फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड में मिलता है, या सोनी का आप ले लें। तो ये सारे ईयरफोन्स आप यूज़ कर लें, क्योंकि ये सारे ब्रांडेड भी हैं और अच्छी क्वालिटी का इनमें माइक भी होता है। तो आपका माइक बहुत ही मायने रखता है आपकी singing के लिए, तो इसलिए आप थोड़ा सा बेटर क्वालिटी का ईयरफोन लें। और ईयरफोन का जो माइक है उसको आप प्लीज़, अगर आपके पास कोई टिश्यू पेपर है तो उस टिश्यू पेपर से आप ढक के रखें, क्योंकि singing करते टाइम आपकी ब्रीदिंग आती है, बैकग्राउंड में कुछ नॉइजेज़ होती हैं तो वो आ जाती हैं, तो इसलिए आप उसको किसी टिश्यू पेपर से ढक के रखें। इससे बहुत ही अच्छा नॉइज़ कैंसलेशन भी होगा। और इसके बाद में आपको क्या करना है, फिर इसके बाद में आपको starmaker में voice एंड म्यूज़िक के बीच में कुछ रेशियो रखना है, जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ। एंड आपको कुछ इफ़ेक्ट भी रखने हैं और क्या इफ़ेक्ट करना है मैं आपको वो सारी चीज़ें बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने starmaker अकाउंट पे चले जाएं। मैंने ये क्लोन पे एक अकाउंट बनाया है, न्यू अकाउंट, आप सभी को समझाने के लिए। तो इसके लिए आप इस पे चले जाएं और यहाँ पे आप कोई भी सॉन्ग, एक सॉन्ग सेलेक्ट कर लें, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे क्या इफ़ेक्ट रखने हैं। तो दोस्तों देखिए हम सब इफ़ेक्ट पे आ गए और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो इसमें इफ़ेक्ट होता है, तो इफ़ेक्ट में आपको क्या रखना है, आपको कस्टम रखना है। अगर आपको इफ़ेक्ट नहीं पता तो आप स्टूडियो रख सकते हो, लेकिन मुझे सारी सेटिंग्स पता है तो मैं कस्टम पे रखूँगा और कस्टम पे आपको बताऊंगा क्या-क्या सेटिंग्स करनी है। तो कस्टम पे देखिए रिवर्ब का जो है, आपको रिवर्ब सिक्सटी सिक्स कर लेना है, ठीक है, सिक्सटी सिक्स। एंड जो रूम साइज है आपका, इसको आपको करना है एट्टी टू या एट्टी थ्री कर लेना है। इसको आपको क्लिक कर देना है।
उसके बाद में इफ़ेक्ट आपका सेट हो गया। अभी आपको ई क्यू पे जाना है और ई क्यू पे आपको क्या करना है, इसको भी आपको कस्टम कर देना है। और कस्टम पे जाने के बाद ये जो सिक्सटीन के दिख रहा है, सिक्सटीन के सबसे लास्ट में, इसको बढ़ा देना है। जहाँ तक मैं बढ़ा रहा हूँ एक थोड़ा सा, मतलब इसमें रेंज तो लिखा नहीं हुआ है, लेकिन आप अपने हिसाब से थोड़ा अनुमान लगा के ऐसे बढ़ा सकते हैं यहाँ पे। तो गेस करके आप बढ़ा लीजिए जितना मैंने बढ़ाया है। और जो एट के लिखा है इसको भी थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है, बहुत थोड़ा सा, ठीक है, नॉर्मल। ऐसे आपको देखिए जैसे मैंने इंक्रीज़ किया है, इतने पे आपको इंक्रीज़ कर लेना है, इसको फिर आपको सेट कर देना है। अब आपको जाना है तीसरे नंबर पे वॉल्यूम पे। तो वॉल्यूम आपका बहुत मायने रखता है। इसमें आपको वॉइस क्या करना है, वॉइस आपको रखनी है, आप सेवेंटी कर सकते हो या सेवेंटी नहीं आप एट्टी वन कर लो। एंड जो आपका म्यूज़िक है वो उसको आप सिक्सटी एट कर लो, ठीक है। आपको ये सेटिंग करने कर लेनी है। आपका ये सेट हो गया। अब आपको माइक्रोफोन पे जाना है। माइक्रोफोन में देखिए, अगर आप स्टार मेकर के कुछ ईयरफोन्स हैं, कुछ माइक हैं, अगर आप वो यूज़ कर रहे हो, जैसे कि वोकल मास्टर हुआ, सी एट माइक हुआ, इको माइक हुआ, तो आप जो भी माइक यूज़ कर रहे हो आप माइक पे सेट कर लो। नहीं तो अगर आप ऑर्डिनरी ईयरफोन्स यूज़ कर रहे हो तो आप उसको उस पर ही क्लिक रखो, ठीक है। एडजस्टमेंट में आपको कोई छेड़खानी नहीं करनी है, क्योंकि ये पिच वहाँ पे ऑलरेडी एडजस्ट होती है अकॉर्डिंग टू योर ईयरफोन्स। और अगर इसमें थोड़ी भी छेड़खानी हुई या आपसे कोई गलती हो गई है तो आप ईयरफोन लगा के इसको ऑटो एडजस्ट पे करके इसको एडजस्ट कर सकते हो। ये अपने आप आपकी वॉइस और आपके म्यूज़िक के हिसाब से आपका जो वॉइस है वो सेट कर देगा, ठीक है। तो बस इतनी सारी सेटिंग आपको करनी है। और आ, अगर आ, ये हो जाता है तो आपका जो रिकॉर्डिंग क्वालिटी है बहुत ही अच्छा होगा दोस्तों, और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आप रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही बताना था। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care.